Hello students, welcome to online classes of R L academy. Students, आज की वीडियो में अपन ट्वेल्थ इंग्लिश कंपलसरी की रेनबो बुक से चैप्टर नंबर फाइव का सेकंड पार्ट, जिसका नेम है Purity Is Power, के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड आंसर समझने वाले हैं। हालांकि स्टूडेंट्स, इस चैप्टर को पढ़े हुए अपन को काफ़ी टाइम हो गया है और इस चैप्टर की क्वेश्चन आंसर्स की PDF भी मैं आपको फॉरवर्ड कर चुका हूँ, लेकिन उस टाइम क्वेश्चन आंसर्स की PDF भी फॉरवर्ड की थी, क्वेश्चन आंसर्स को डिटेल से अपन ने समझा नहीं था, इसलिए आज की वीडियो में जो Purity Is Power है इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स को डिटेल से अपन समझने वाले हैं। इससे पहले अगर स्टूडेंट्स आपने अगर Purity Is Power चैप्टर का हिंदी ट्रांसलेशंस वीडियो आपने यानी कि नहीं देखा है अभी तक, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं वो सारे लिंक डाल रहा हूँ, वहाँ से आप क्या कर सकते हो, हिंदी ट्रांसलेशंस वाले वीडियोस भी आप वॉच कर सकते हो। चलो अब अपन स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन आंसर। सेकंड पार्ट है Purity Is Power, तो आप स्टार्ट कर दीजिए नए पेज से। डॉक्टर के सुब्रमण्यम इसके राइटर है। तो पहला क्वेश्चन है, in which areas do we need purity, कि वे कौन कौन से एरियाज है, कौन कौन से क्षेत्र है जिसके अंदर हमें प्योरिटी की ज़रूरत है, कि हमें कौन कौन से क्षेत्र में पवित्रता चाहिए। तो देखिए, we need purity in all fields of life, कि हमें ज़रूरत है प्योरिटी की ऑल फील्ड्स ऑफ लाइफ, मतलब जीवन के हर क्षेत्र में हमें पवित्रता की ज़रूरत है। We need purity in food, हमें प्योरिटी किसके किस किस के अंदर चाहिए, फूड के अंदर प्योरिटी चाहिए, खाने में चाहिए, वाटर पानी में चाहिए, एयर हवा में, सराउंडिंग वातावरण, हार्ट हृदय में, लव प्रेम में, इन्वायरमेंट पर्यावरण में, सोसाइटी एंड सो ऑन समाज इत्यादि में। मतलब हमें हर क्षेत्र में क्या चाहिए, प्योरिटी चाहिए। खाना है वो प्योर चाहिए, हवा है वो प्योर चाहिए, सराउंडिंग्स है, इन्वायरमेंट है, हार्ट है, ये सारी चीज़ों के अंदर हमें प्योरिटी चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, अब अगला क्वेश्चन है कि write the differences between pure purity and impurity, कि राइट द डिफरेंसेस यानी अंतर लिखिए किसके बीच का, प्योरिटी और इम्प्योरिटी। प्योरिटी मीन्स पवित्रता और इम्प्योरिटी मतलब अपवित्रता, कि प्योरिटी और इम्प्योरिटी में क्या डिफरेंस है। तो प्योरिटी की बात कीजिए, देखिए बच्चों सबसे पहले तो प्योरिटी प्रमोट्स हेल्थ। प्योरिटी है वो किसको प्रमोट करती है, किसको बढ़ाती है, स्वास्थ्य को, यानी कि। और दूसरा जो इसका है प्योरिटी का वो है, प्योरिटी है वो provides peace of mind. Purity हमें क्या प्रोवाइड करती है, माइंड की शांति प्रदान करती है। ठीक है स्टूडेंट्स, दो आपने लिख दिया। अब इम्प्योरिटी का देखिए, तो impurities are injurious to health, अपवित्रता है वो घातक है किसके लिए, स्वास्थ्य के लिए, एक नंबर पॉइंट। नंबर दो, impurities impair the mind, impurity है वो माइंड को इम्पेयर करता है, मतलब दूषित करता है। तो मतलब क्या है प्योरिटी की यानी कि विशेषता ये है कि ये प्रमोट हेल्थ, ये हेल्थ को प्रमोट करती है, और इम्प्योरिटी क्या करती है, इम्प्योरिटी जो अपवित्रता है वो इंजरस है, घातक है किसके लिए, स्वास्थ्य के लिए। प्योरिटी हमें पीस ऑफ माइंड प्रदान करती है, जबकि इम्प्योरिटीज है वो इम्पेयर द माइंड, ये माइंड को इम्पेयर करती है, दूषित करती है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब अगला क्वेश्चन है कि write the importance of purity of environment, कि आप इंपॉर्टेंस लिखिए प्योरिटी ऑफ इन्वायरमेंट कि इन्वायरमेंट ये यानी कि पवित्रता की, पर्यावरणीय पवित्रता की इम्पोर्टेंस बताइए। तो देखिए प्योरिटी ऑफ इन्वायरमेंट है इज़ वेरी एसेंशियल, बहुत आवश्यक है फॉर our all health. किसके लिए? संपूर्ण रूप से स्वास्थ्य के लिए क्या ज़रूरी है? प्योरिटी ऑफ इन्वायरमेंट है वो बहुत ज़रूरी है। वी नीड प्योर इन्वायरमेंट, हमें ज़रूरत है किसकी? प्योर इन्वायरमेंट की, for both physical and mental health, यानी कि शारीरिक और मानसिक दोनों स्वास्थ्य के लिए हमें किसकी ज़रूरत है? वी नीड प्योर इन्वायरमेंट. तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। अब अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है व्हाट आर फोर एरियाज, कि वो चार क्षेत्र कौन से हैं वेयर वी नीड प्योरिटी, जहाँ हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है, किसकी आवश्यकता होती है, प्योरिटी की आवश्यकता होती है। वो चार क्षेत्र, तो देर आर फोर एरियाज यानी कि चार क्षेत्र है। तो आप क्या लिखोगे? देर आर फोर एरिया, चार क्षेत्र है वेयर वी नीड प्योरिटी, जहाँ हमें किसकी ज़रूरत होती है, हमें किसकी आवश्यकता होती है, प्योरिटी की। वो आर वो कौ, कौन से है, वो फॉलोइंग है, निम्नलिखित है। तो वी नीड, पहला देखिए हमें जो चार क्षेत्र जिसमें प्योरिटी चाहिए, वी नीड प्योर वाटर, हमें क्या चाहिए? प्योर फूड चाहिए, वाटर चाहिए, एयर चाहिए फॉर फिजिकल हेल्थ, मतलब शारीरिक स्वास्थ्य के लिए हमें किस किस की ज़रूरत है? We need pure food, water और एयर, इनकी ज़रूरत है। नंबर दो देखिए, वी वांट प्योर सराउंडिंग, और हमें क्या चाहिए? पवित्र यानी वातावरण चाहिए। फॉर किसके लिए? The health of our mind, तो किसके लिए? यानी कि हमारा माइंड है वो स्वस्थ रहे, इसके लिए यानी कि आप क्या लिखोगे, या पीस ऑफ our mind कर दोगे यहाँ पे कि we want pure surrounding for the peace of our mind, मतलब हमारे माइंड की पीस के लिए, शांति के लिए। यहाँ हेल्थ गलत लिखा हुआ है, पीस लिख देना, ठीक है। अब अगला है pure heart and pure love. अगला क्या है? पवित्र हृदय और पवित्र प्रेम है वो मेक our soul pure, ये हमारी आत्मा को प्योर बनाता है। अगला है प्योर इन्वायरमेंट इज एसेंशियल, पवित्र एनवायरनमेंट है वो आवश्यक है फॉर गुड कल्चर के लिए, अच्छी संस्कृति के लिए। तो इस तरह से बच्चों आप ये चार जो एरियाज है प्योरिटी के वो आप लिख दोगे जहां हमें किसकी आवश्यकता है, प्योरिटी की आवश्यकता है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप लर्न कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि व्हाट डिफरेंट टास्क, कि क्या अलग अलग कार्य वर असाइंड दिए गए टू युधिष्ठिर एंड दुर्योधन, कि युधिष्ठिर और दुर्योधन को कौन से अलग अलग काम दिए गए। तो गुरु जो द्रोणा था उसने असाइंड दिए टू डिफरेंट टास्क, दो अलग अलग काम दिया, टू किसको, युधिष्ठिर को एंड दुर्योधन को। कि गुरु जो द्रोणा थे उन्होंने दो अलग अलग कार्य दिए युधिष्ठिर और दुर्योधन को। Yudhishthir was asked to, Yudhishthir को कहा गया to bring a bad person, कि आप क्या लेके आइए, एक बुरा आदमी लेके आइए। And Duryodhan was asked to, और दुर्योधन को क्या कहा गया, ब्रिंग ए गुड पर्सन, कि आप एक अच्छा आदमी लेके आइए। From same society of Hastinapur, यानी हस्तिनापुर यानी कि, कि सेम सोसाइटी से, मतलब गुरु द्रोणा ने युधिष्ठिर और दुर्योधन को यानी कि अलग अलग काम दिया। युधिष्ठिर को तो ये कहा कि आप बुरा आदमी लेके आइए, कहाँ से? हस्तिनापुर समाज से। और दुर्योधन को भी क्या बोला कि आपको उसी समाज से क्या लेके आना है, एक अच्छा पर्सन लेके आना है। ये दो अलग अलग यानी कि टास्क दिया। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, याद कर लेना इसको। अब अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स कि write the importance of purity of mind, कि इंपॉर्टेंस लिखिए प्योरिटी ऑफ माइंड की, माइंड की जो पवित्रता है उसकी महत्वता लिखिए। तो इसका आप किस तरह से लिखोगे? देखिए प्योरिटी ऑफ माइंड है वो देखिए क्या करता है, माइंड की पवित्रता है वो मेक्स our vision, वो हमारे विजन को, दृष्टिकोण को, वर्ड शब्दों को एंड डीड्स कार्य को प्योर करता है। आगे बात समझ में, प्योरिटी ऑफ माइंड है, माइंड की जो पवित्रता है वो मेक्स our vision, वो क्या करता है, हमारा जो दृष्टिकोण है उसको पवित्र बनाता है। वर्ड्स एंड डीड्स यानी कि हमारे जो शब्द और जो कार्य है उसको प्योर बनाता है। कौन? Purity of mind. और it has also the power, और प्योरिटी ऑफ जो माइंड है इसमें शक्ति होती है टू प्योरीफाई पीपल, लोगों को पवित्र करने की, शुद्ध करने की शक्ति होती है। और इविल हैज़ नो पैलेस, बुराई जो होती है उसका कोई स्थान नहीं होता है इन द किसकी उपस्थिति के अंदर, यानी कि उसे प्योरिटी की यानी कि उपस्थिति में, in the presence of a purity. तो आप क्या लिखोगे? आप यही लिखोगे कि प्योरिटी ऑफ माइंड है वो हमारे विजन, वर्ड्स और डीड्स को प्योर करता है, ठीक है। और it has also the power, और इसमें यह भी शक्ति होती है कि ये प्यूरिफाई कर देती है, प्योरीफाई मानी शुद्ध कर देती है, पवित्र बना देती है लोगों को। और बुराई है वो किसकी उपस्थिति में नहीं टिक सकती है, पहले से इन द प्रेजेंस लिख देना स्टूडेंट्स यहाँ पे, in the presence of purity, यानी प्योरिटी की प्रेजेंस में टिक नहीं सकती है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन भी अच्छा है कि child the food is insufficient, कि बच्चा ये जो खाना है वो अपर्याप्त है फॉर you, आपके लिए। You may have this also, आप ये भी ले सकते हो। What does this statement suggest about Pavhari Baba attitude. तो कहने का मतलब क्या है कि जैसे ही वह चोर क्या करता है, खाना लेकर के आने की जाता है, तो वहाँ पाव हरि बाबा था, वह उसे क्या कहता है उस यानी चोर को कि बच्चा ये जो खाना आपके लिए है वो अपर्याप्त है, मतलब आपसे आपका इतने में पेट नहीं भरने वाला है, आप इस खाने को भी ले सकते हो। ये जो स्टेटमेंट पाव हरि बाबा ने कहा, इससे उसका कैसा एटीट्यूड नज़र आता है, उसका यानी कि नज़रिया कैसा है उस चोर के प्रति। तो देखिए दिस स्टेटमेंट, ये जो कथन है कि बच्चा ये खाना आपके लिए पर्याप्त है, आप ये भी ले सकते हो, ये जो स्टेटमेंट है वो सजेस्ट that, ये सुझाव देता है कि Pavhari Baba was pure at heart, कि पाव हरि बाबा जो था वो पवित्र था किससे, हृदय से। और उसका जो लविंग एंड अफेक्शनेट बिहेवियर है वो चेंज द थीफ्स लाइफ, उसने किसको बदल दिया, चोर के जीवन को बदल दिया। उसका यानी लविंग और स्नेही जो बिहेवियर था उसने किसके यानी जीवन को बदल दिया, चोर के जीवन को बदल दिया। तो कैसे बदला देखिए वो अगले क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर आठ। तो देखिए how did the thief react, चोर ने कैसी प्रतिक्रिया दी? When Pavhari Baba offered him more food, जब पावहरी बाबा ने उसे और ज़्यादा फूड ऑफर किया, मतलब वो तो चोर था, बाबा उसे क्या कहता है कि बच्चा ये खाना आपके लिए अपर्याप्त है, आप ये भी ले लीजिए। तो इस पे उस चोर ने क्या प्रतिक्रिया दी? तो देखिए, when Pavhari Baba offered more food, जब पावहरी बाबा ने और ज़्यादा खाना ऑफर किया किसको? चोर को, तो ही वॉज वंडरस्ट्रक, आश्चर्यचकित हो गया, एट द अफेक्शनेट वर्ड्स, उन सनई शब्दों से, ऑफ द बाबा, यानी बाबा के जो सनई जो शब्द थे ना, उससे वह आश्चर्यचकित हो गया। और वह भागने की बजाय क्या करता है, ही प्रोस्ट्रेटेड हिमसेल्फ, वह दंडवत यानी कि गिरा लिया अपने आप को, या दंडवत प्रणाम किया बिफोर द सेंट, उस संत के सामने, विद रिस्पेक्ट, बड़े सम्मान के साथ, एंड बेग्ड his pardon, और उसने माफ़ी भी मांगी। तो देखिए मतलब कहने का मतलब बाबा क्या था, यानी कि प्योरिटी थी उसके हृदय में, हृदय उसका पवित्र था, इसलिए वह क्या करता है, उसमें बदलाव आ जाता है और वह दंडवत उसके सामने गिर जाता है, नमस्कार करता है और रिस्पेक्ट के साथ यानी उनके सामने जाता है और उससे माफ़ी भी मांगता है। तो इस प्रकार से सेंट्स प्योरिटी ऑफ हार्ट है, इस प्रकार से उस संत की हृदय की जो पवित्रता थी उसने किसको बदल दिया, द थीफ्स लाइफ, उस चोर के जीवन को बदल दिया। ठीक है स्टूडेंट्स, अब अगला क्वेश्चन कि mention the manner of Gautam's tapasya, कि गौतम की जो तपस्या थी उसका मैनर बताइए कि वह किस तरह से तपस्या की थी। तो ही ऑब्जर्व्ड हार्ड आस्टटीज, कि उसने ऑब्जर्व की, पालना की। हार्ड आस्टटीज, आस्टटीज का मतलब क्या होता है, तपस्या, यानी कि उसने कठोर तपस्या की। He did not eat and drink, और गौतम ने न तो खाना खाया और न पानी पिया। ही स्टूड, वह खड़ा रहा, ऑन ए सिंगल फुट, मतलब एक पैर पे खड़ा रहा। ही कंट्रोल्ड, उसने कंट्रोल किया द सेंसेज, अपनी जो इंद्रियां हैं उस पे, सेंसेज पे यानी कि उन्होंने यानी कि कंट्रोल किया। और ही meditate on the chosen deity, और उसने ध्यान केंद्रित किया अपने चोजन डाइटी मतलब अपने इष्ट देव पे। तो इस तरह से उन्होंने तपस्या की। तो गौतम ने किस तरह से तपस्या की कि वो हार्ड आस्टटीज की, कठिन तपस्या की, तपस्या में लीन हो गया। कई दिनों तक वह खाना नहीं खाया, पानी नहीं पिया, सिंगल पैर पे, एक पैर पे खड़ा रहा, अपनी सेंसेज पे यानी कि कंट्रोल किया और अपना जो इष्ट देवता था, चोजन डाइटी था, उसके ऊपर ध्यान केंद्रित किया। अब अगला क्वेश्चन कि why was Gautam happy, Gautam happy क्यों हुआ? When the bird fell dead, जब पक्षी यानी कि मर मर करके नीचे गिर गया तो गौतम हैप्पी क्यों हुआ? तो when Gautam looked at the bird, जब गौतम ने उस पक्षी की तरफ देखा विद एंगर, गुस्से से, तो द नेक्स्ट मोमेंट, अगले ही क्षण क्या होता है, बर्ड है वो गिर गया डेड, मर करके। ऋषि वॉज हैप्पी, ऋषि खुश हुआ, बिकॉज क्योंकि ही हैड ऑब्टेन्ड, उसने प्राप्त कर लिया था, द पावर, शक्ति प्राप्त कर ली थी, टू किल ए बर्ड यानी पक्षी को मारने की, बाई हिज वेरी गेज, अपने देखने मात्र से, अपनी निगाह मात्र से। मतलब क्या है, गौतम ने यही तपस्या की थी, हार्ड तपस्या की थी और वह खुश हुआ कि देखिए मेरे देखने मात्र से ये पक्षी है वो क्या हो गया, नीचे गिर गया, तो वह बहुत ज़्यादा यानी कि खुश हुआ। तो अब अगला क्वेश्चन है कि I was serving, कि मैं सेवा कर रही थी माई हस्बैंड मेरे पति की, एंड फीडिंग माई चिल्ड्रन, और मैं मेरे बच्चों को खाना खिला रही थी। What does this statement suggest, ये जो स्टेटमेंट है वो क्या सुझाव देता है अबाउट, किसके बारे में, लेडीज एटीट्यूड, यानी लेडी का जो एटीट्यूड था टुवर्ड्स द ड्यूटी, अपने कर्तव्य के प्रति, यानी कि वह लेडी उस यानी कि गौतम को क्या कहती है कि मैं क्या कर रही थी, मेरे पति की वो सेवा कर रही थी, बच्चों को खाना खिला रही थी। ये जो कथन है वो क्या सुझाव देता है कि लेडी, लेडी का कैसा एटीट्यूड था अपने कर्तव्य के प्रति। तो क्या लिखेंगे, द स्टेटमेंट सजेस्ट दैट, उसका ये जो कथन है वो सुझाव देता है कि the lady was very sincere, lady बड़ी सच्ची थी, टुवर्ड्स हर ड्यूटी, अपनी ड्यूटी के प्रति। शी कंसिडर्ड दैट, उसने माना कि वर्क इज वर्शिप, कि काम ही पूजा है। इट इज़ ट्रू दैट, और ये सच है कि वो इज़ सिंसियर, जो सच्चा होता है, फेथफुल होता है, वफादार होता है, इन डूइंग ड्यूटीज, यानी कि वो क्या करता है अपनी ड्यूटी करने में, यानी कि सच्चा होता है, वफादार होता है, वो राइजेज हाई, वो बहुत ऊंचा जाता है। तो कहने का मतलब वो ऐसी थी, वो अपनी ड्यूटी के अंदर यानी सिंसियर थी, और उसने क्या माना कि वर्क इज वर्शिप है, काम ही पूजा है। और ये भी कहा गया है कि जो अपने कार्य में यानी सच्चा होता है, वफादार होता है, वो बहुत ऊंचा जाता है, बहुत ऊंचा पद प्राप्त करता है। तो इस तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स कि the man was bright with purity, कि वह जो आदमी था वो प्योरिटी से ब्राइट था, चमक चमक रहा था। How does the author bring that this out, लेखक है वो इसको कैसे पता चलता है। तो कहने का मतलब लेखक को इस, इस चीज़ का कैसे पता चलता है, तो कहने का मतलब क्या है, द ऑथर सेज दैट, लेखक कहता है the test of genuine purity, कि जो असली जो पवित्रता है उसकी टेस्ट यही है, उसकी असली जो यानी कि प्योरिटी है उसकी असली परीक्षा यही है, is in its metamorphosing ability, कि उसमें क्या होती है, मेटामॉर्फोजिंग एबिलिटी होती है। मेटामॉर्फोजिंग एबिलिटी कौन सी होती है, हृदय को परिवर्तन कर देने वाली योग्यता। मतलब असली पवित्रता क्या है, असली पवित्रता वही है जो किसी का हृदय हृदय क्या कर दे, परिवर्तन कर दे। जैसे पाव हरी बाबा था, उसका यानी कि क्या थी उसमें यानी मेटामॉर्फोजिंग एबिलिटी थी, प्योरिटी मतलब हृदय को परिवर्तन करने वाली, कि उसका यानी कि बिहेवियर ऐसा यानी शानदार था कि उस चोर का हृदय बदल गया और वह बाबा के सामने दंडवत यानी प्रणाम किया, अपनी माफ़ी मांगी। तो यानी असली यानी पवित्रता की यही निशानी है कि उसमें कौन सी एबिलिटी होती है, मेटामॉर्फोजिंग मतलब हृदय को बदल देने वाली। The man seemed neither well educated, और वह जो आदमी जो कि बहुत ब्राइट और था प्योरिटी से, वह आदमी न तो यानी कि ज़्यादा पढ़ा लिखा दिख रहा था और न ही संत दिख रहा था। But Rishi Gautam was completely transformed, लेकिन ऋषि गौतम एकदम से बदल गया इन हिज यानी कि प्रेजेंस, उसकी उपस्थिति में। यहाँ प्रेजेंस लिख देना। So the man was bright with purity, इसलिए अपन कह सकते हैं कि वो आदमी क्या था, प्योरिटी से ब्राइट था, उसमें प्योरिटी कूट कूट करके भरी हुई थी। अब next question, how was Gautam's ego purify, कि गौतम का जो ईगो था, घमंड था, अहम था, वो कैसे शुद्ध हुआ? तो Gautam's ego was purified, Gautam का जो ईगो था वो प्योरीफाई हुआ by the more dutiful housewife, किसके द्वारा? जो ज़्यादा जो ड्यूटीफुल हाउस वाइफ थी उसके द्वारा, और जो सिंपल मैन था विद वूम गौतम मेट, जिससे यानी कि वह गौतम मिला, उन दोनों के कारण उसका ईगो है वो प्योरीफाई हो गया। और they were superior in conduct and purity, और ये दोनों के दोनों क्या थे, गौतम से सुपीरियर थे आचरण में और पवित्रता में। ठीक है स्टूडेंट्स, ये भी अच्छा प्रश्न है। अब अगला question, who is pure according to the author, ये भी अच्छा प्रश्न है कि लेखक के अनुसार कौन पवित्र है, पवित्र कौन है? तो ही वू इज सिंसियर, पवित्र वो है जो सच्चा है, इन सर्विस सेवा में, फेथफुल इन डूइंग ड्यूटीज कार्य करने में वफादार है, लविंग विदाउट सेल्फिशनेस प्रेम करने वाला हो निस्वार्थ भाव से, इज प्योर, वही क्या है, पवित्र है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों कि पवित्र यानी कि कौन है जो सेवा में सिंसियर हो, कार्य ड्यूटी करने में यानी कि वफादार हो, और लविंग विदाउट सेल्फिशनेस और यानी प्रेम करने वाला हो निस्वार्थ भाव से, वही क्या है, प्योर है। अब अगला एक छोटा क्वेश्चन और कर लेते हैं, बाद में एक बड़ा क्वेश्चन करेंगे। अगला देखिए, why is sanskar important in our life, कि संस्कार क्यों जरूरी है हमारे जीवन के अंदर। तो इसका स्टूडेंट्स अपन कैसे करेंगे कि sanskar is important in our life, संस्कार है वो जरूरी है हमारे जीवन में। They make us a good human, क्योंकि संस्कार हमें क्या बनाते हैं, अच्छा ह्यूमन बनाते हैं। द ऑथर डिस्कसेज, यहाँ लेखक वो डिस्कस करता है, चर्चा करता है किसकी, द सुप्रीमेसी की, जो सुप्रीमेसी है, सर्वश्रेष्ठता है उसकी, सुप्रीमेसी ऑफ फॉरगिवनेस यानी कि माफ़ी देने की जो सुप्रीमेसी है उसकी चर्चा करता है। कर्टिसी यानी शिष्टता की यानी कि चर्चा करता है, पोलाइटनेस की यानी चर्चा करता है, विनम्रता की, मर्सी दया की एंड प्योरिटी ऑफ हार्ट की बात करता है। दे एनेबल अस, और ये जो सारी जो चीज़ें हैं, कौन सी चीज़ें, सुप्रीमेसी ऑफ फॉरगिवनेस, कि आपके अंदर यानी कूट कूट करके यानी कि फॉरगिवनेस यानी कि भरा पड़ा हो, माफ़ करने की क्षमता भरी पड़ी हो, आप में कर्टिसी है, पोलाइटनेस है, दया है, प्योरिटी ऑफ हार्ट है, तो ये सारी चीज़ एनेबल करती है हमें टू प्योरीफाई our soul, हमारी आत्मा को प्योरीफाई करने के लिए। और ये कर्टिसी, पोलाइटनेस ये कब होगी, जब हमारे अंदर यानी संस्कार कूट कूट के भरे हुए होंगे। तो इस तरह से स्टूडेंट्स अपन छोटे क्वेश्चन कर चुके हैं, और ये जो क्वेश्चन है बच्चों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर से अगर बड़ा प्रश्न आता है तो ये मान के चलिए ये हंड्रेड परसेंट यानी कि आएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसको अच्छे से यानी कि लर्न कर लेना, लिख लिख करके आप देखना, सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हो सकता है अगर इस चैप्टर से यानी कि क्वेश्चन पूछे एग्जाम में भी आ जाए।
तो देखिए how does bringing up make all difference in shaping lives. तो कहने का मतलब क्या है कि कैसे ब्रिंगिंग अप है, पालन पोषण है, वो यानी कि बहुत ज़्यादा अंतर ले देता है जीवन के आकार में। इलुस्ट्रेट यानी समझाइए with the help of parrots episode यानी पैरट वाले यानी एपिसोड में। या what is the role of a good training, अच्छी ट्रेनिंग का क्या रोल रहता है, एंड इन्वायरमेंट का क्या यानी कि रोल रहता है in making us good person, हमें अच्छे पर्सन यानी कि बनाने में। तो कहने का मतलब क्या है कि ब्रिंगिंग अप है वो कैसे यानी कि, देखिए क्वेश्चन है हाउ डज ब्रिंगिंग अप, कैसे यानी कि पालन पोषण मेक ऑल डिफरेंस, एकदम से डिफरेंस ले आता है इन शेपिंग लीव्स, हमारे जीवन को आकार देने में। इलुस्ट्रेट समझाइए विद किसकी मदद से, the help of parrots episode, parrot यानी एपिसोड से। या पर्सन आ जाए what is the role of a good training and environment, कि अच्छी ट्रेनिंग और इन्वायरमेंट का क्या रोल होता है in making us good person, हमें एक अच्छा पर्सन बनाने में। तो देखिए किस तरह से लिखोगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। तो देखिए the method of bringing up यानी कि पालन पोषण का जो मेथड है, तरीका है, एंड एटमॉस्फेयर जो अवेलेबल अराउंड, हमारे चारों तरफ जो एटमॉस्फेयर है वो ग्रेटली इन्फ्लुएंस, बहुत ज़्यादा प्रभाव डालता है द किड्स लाइफ, बच्चे के जीवन पे। मतलब पालन पोषण का तरीका और हमारे चारों तरफ का जो एटमॉस्फेयर जो अवेलेबल है वो बच्चे के जीवन पे यानी बहुत ज़्यादा प्रभाव डालता है। अब देखिए one who is brought up in peaceful and civilised atmosphere, कि वह पर्सन जिसका पालन पोषण हुआ है बड़े पीसफुल और सिविलाइज्ड एटमॉस्फेयर, शांतिमय और सभ्य यानी वातावरण में यानी कि जिनका जन्म हुआ है, बिकम्स ग्रेट, वो क्या बन जाता है, जेंटल बन जाता है एंड सिविलाइज्ड सभ्य बन जाता है। While the other who is brought up, जबकि दूसरा पर्सन जिसका पालन पोषण हुआ है अनसिविलाइज्ड एटमॉस्फेयर में यानी कि असभ्य वातावरण में हुआ है, वो बिकम्स अनसिविलाइज्ड, वह असभ्य यानी कि बन जाता है। कहने का मतलब क्या है कि अगर कोई पर्सन यानी कि पीसफुल और सिविलाइज एटमॉस्फेयर में जन्म लेता है तो वो बड़ा ही विनम्र बनता है, सभ्य बनता है, संस्कारी बनता है। जबकि एक वही पर्सन अगर अनसिविलाइज्ड एटमॉस्फेयर में जन्म लेता है तो वो क्या बनता है, यानी कि अनसिविलाइज्ड ही बनता है। It can be well understood, इसको बहुत अच्छी तरीके से समझा जा सकता है with the help of parrot episode, किसकी मदद से, यानी तोते वाले एपिसोड की मदद से। तो आपने यानी कि स्टडी कर ली होगी चैप्टर में। तो देखिए तोते वाला एपिसोड क्या था कि देर वर टू पैरट्स, कि दो तोते थे, बोर्न टुगेदर, दोनों का एक साथ जन्म हुआ, फ्रॉम द सेम मदर, मतलब एक ही माँ के, कि दो तोते थे उन दोनों का एक साथ जन्म हुआ, एक ही माँ के, यानी कि वो दोनों ने जन्म लिया। One of them was taken away by a hunter, एक को किसके द्वारा ले जाया गया, यानी एक शिकारी के द्वारा। एक तोता जो था उसको यानी एक शिकारी ले गया। वाइल द अदर वन, जबकि जो दूसरा जो तोता था उसका यानी टेकन बाई ए स्कॉलर, एक विद्वान ले गया।
One who was brought up by the hunter, यानी वह तोता जिसका पालन पोषण शिकारी के द्वारा किया गया, वो लर्नट क्या सीखा उसने, द वल्गर स्लैंग यानी अभद्र भाषा यानी सीखी। While the one brought up by the scholar, जबकि दूसरा तोता जिसका पालन पोषण विद्वान के द्वारा यानी किया गया, लर्न उसने सी, सीखा टू स्पीक विद सॉफ्टनेस यानी कि बड़ी सॉफ्टनेस कोमलता से यानी कि बात करना उसने सीखा। रिफाइनमेंट मतलब शुद्ध एंड कल्चर यानी कि शुद्ध यानी कि बातें, प्योर बातें, और कल्चर यानी संस्कारी यानी कि बातें यानी कि उसने यानी कि सीखी। तो कहने का मतलब क्या है, तो देखिए एक ही माँ का था, अलग अलग वातावरण में दोनों का पालन पोषण हुआ। एक शिकारी के यहाँ पे तो वह तो यानी वल्गर स्लैंग मतलब क्या है, अभद्र भाषा सीखी, जबकि दूसरा स्कॉलर ने उसका प्रोटअप किया तो वह क्या बड़ी यानी कि कैसी भाषा बोली, स्पीक विद सॉफ्टनेस, बड़ी सॉफ्टनेस के साथ बातें बोली, रिफाइनमेंट एंड कल्चर से युक्त उसने बातें बोली। तो दिस वॉज ड्यू टू, ये सब कुछ किसके कारण था बच्चों, due to the way of bringing up यानी पालन पोषण के तरीके के कारण ये सब कुछ चेंजिंग आया, और एटमॉस्फेयर अवेलेबल अराउंड और वातावरण जो कि उनके चारों तरफ अवेलेबल था उन सब के कारण यानी कि ये परिवर्तन आया। तो therefore we can say that, इस कारण हम कह सकते हैं कि संस्कार एंड इन्वायरमेंटल जो इन्फ्लुएंस है वो बहुत ज़्यादा यानी कि प्रभाव यानी कि डालता है। तो इस तरह से अपन यानी कि बच्चों ये चैप्टर जो है इसके क्वेश्चन आंसर अपन ने यानी कि कर लिया है। तो उम्मीद करते हैं चैप्टर आपको यानी कि समझ यानी कि आ गया होगा। अगर आपको चैप्टर अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर्स करें, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.